बेसन का लड्डू बनाने के लिए क्या करेंगे, जैसे एक गिलास ये मैंने घी लिया है, ये छोटी गिलास है, उससे मैंने एक गिलास घी लिया है, तो उससे देसी घी है ये, और इसी से मैं, इसी मेज़रमेंट से दो गिलास बेसन लेंगे। तो जैसे जितना घी हो उसका एक गुना ज़्यादा, मतलब दो गुना घी बेसन हो, तो इससे दो गिलास बेसन एक गिलास घी। तो इस तरह से एक फ़िक्स मेज़रमेंट से अगर आप बनाएँगे लड्डू तो ये कभी ख़राब नहीं होगा और ये अच्छे से बन जाएगा और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से डालिए। तो एक गिलास घी और दो गिलास बेसन है, तो इसको अच्छे से भुनना है। बहुत ही मतलब पेशेंस के साथ इसको भूनना पड़ता है। जैसे कि आँच जो है एकदम धीमी होनी चाहिए और इसको धीरे धीरे लगातार चलाते रहिए, तभी इसमें एक अच्छी जब खुशबू आने लगे तब समझ जाएँगे कि हमारा बेसन जो है वो भुन चुका है। तो अभी देखिए धीरे धीरे जैसे ये जैसे ये भुनेगा ना तो ये मेल्ट हो जाएगा, एक मेल्ट जैसे होने लगेगा, तो पिघलने लगेगा। तो बेसन हमारा लगभग ये पूरा भुन चुका है, इसमें अब कोई कमी नहीं है। ये इसमें एक अच्छी खुशबू भी आ रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए मेल्ट हो गया है पूरा ये बेसन हमारा। तो इस तरह से एक फ़िक्स मेजरमेंट से अगर हम बनाएँगे लड्डू तो ये कभी ख़राब नहीं होंगे और बहुत अच्छे से बन जाएँगे। अब चीनी में हमारा क्या है, जैसे चीनी कम या ज़्यादा हम कर सकते हैं, क्योंकि चीनी किसी को मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है, किसी को मीठा कम पसंद है, तो इस, इस उस हिसाब से या एकदम शुगर फ्री बनाना है तो भी बन जाएगा ये लड्डू बिल्कुल। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा दूध डालना हमें, तो इस दूध को जैसे ये दूध डालने से क्या होता है ना कि एक हलवाई वाला जैसे एक दाना होता है ना बेसन में, बेसन का लड्डू खाते वक्त, तो उसमें एक दाना बन जाता है थोड़ा सा, लगभग फोर टेबल स्पून दूध है। तो वो डालने के बाद पीसी हुई चीनी डालेंगे। तो चीनी में कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। जैसे आप चख भी सकते हैं कि कितना मीठा हुआ है, उस हिसाब से मीठा भी कर सकते हैं और मीठा कम भी कर सकते हैं। इससे चीनी से कोई वो नहीं है और लड्डू तभी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। तो इस तरह से बनाए लड्डू एक बार मेरे तरीके से। इसमें क्या है ना कि चीनी मतलब कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, बस चीनी को आप डालिए, लेकिन चीनी पिसी हुई होनी चाहिए या मार्केट से आप चीनी का बुरा भी ले सकते हैं। लेकिन आसान यही है कि आप चीनी को ग्राइंडर कर लीजिए, पीस लीजिए, तो वो अच्छे से चीनी का एक बुरा बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद डालेंगे elaichi powder कूट के, मतलब इलायची डाला है मैंने। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को, चीनी और elaichi powder को मिक्स कर लेंगे। फिर हाथों से ऐसे इस तरह से देखिए लड्डू बनाना है गोल गोल करते हुए।
तो आप सभी लड्डू इस तरह से बनाइए। आप चाहे तो दोनों हाथों का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको आसानी लगे इस तरह से लड्डू बनाइए। ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में, एक बार ज़रूर ट्राई करिए अपने घर में। और ये बहुत ही हेल्दी लड्डू है, बच्चों को बना के आप हमेशा रखिए और दीजिए। अगर कभी भी वो मीठा खाने की ज़िद करते हैं तो इस तरह से बना के आसानी से बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, बहुत आसानी से जब भी टाइम निकले तो। तो इस तरह से देखिए टाइम निकाल के हम बना सकते हैं। तो देखिए सभी लड्डू मैंने इस तरह से अपना आ, मैं रेडी कर ली हूँ। ऐसे देखिए कितना सुंदर लग रहा है। बस इसमें क्या है कि मेरे पास ड्राई फ्रूट नहीं थे, ख़त्म हो चुके थे, तो मैं किशमिश से गार्निशिंग की हूँ। आप चाहे तो बादाम से या फिर काजू से भी गार्निशिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और इसे अपने घर में एक बार बनाइएगा ज़रूर। वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो please please like and subscribe. मिलते हैं नए और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।